आप देख सकते हैं सपत से पहले गंगा घाटों पर पूजा की गई है मंत्रो चार के बाद लोगों सब किया गया है और ब्राण मंत्री नरेंद्र मोदी का यही क्रेज है कही ना कहीं महतपूर्ण है यह दिन और महतपूर्ण है यह समय क्योंकि आज रानमंत्री नरेंद्र मोदी सपत लेने वाले हैं और कहीं न कहीं मैतपूर्ण और बड़ा दिन जो जनादेश बीजेपी को मिला है और जिस प्रकार से रानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अगवाई की है उसके बाद आज एक बार फिर से पत्भार ग्रहंड करने वाले हैं रानमंत्री नरेंद्र मोदी जब 26 मई 2014 को पत्भार ग्रहंड किया था सबका साथ सबका विकास के नारे के साथ आये थे वहीज बार सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास ये नहरा देते वे आए हैं प्लान मंत्री नहिंद्र मोदी तो आज का दिन बहुत बड़ा है और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए न्यूस रूम से हमारे साथ पुषकर चौहान जुड़ गए हमारे समाधाता और दिल्ली से हमारे से योगी अवैस उस्मानी भी जुड़े हैं सबसे पहले आए हैसा आपका रुख करना चाहूंगी प्लान मंत्री नहिंद्र मोदी का जो सुबह का कारे करम था वो तो हमने देख लिया है राजगाट गए फिर अटल ब्यारी वाजपई के समाधिस थल पर गए वर मिमोरियल हॉल गए अभी क्या कुछ कारे करम है और क्या विदेशी मेहमानों के जो आने का सिल्सला है वो लगातार चल रहा है जिब लकुल अभी अगर मैं ताधा अपडेट की बात करूं तो राशपती बहुन के अंदर राशपती ने कारे करम जहां पे होना है उस इस्थल का दोरा किया और तयारियों का जायदा अभी राशपती बहुन में राशपती रामनाथ कोई ने लिया और देखा कि किस तरह की तैयारियां हो रही है क्या तैयारा किसी स्टेज सकते हैं और कितनी दिर में पूरी हो जाएंगी तो अगर अभी राशपती ने तैयारियों का जायदा लिए अगर परदानमंत्री मोधी के कारेकरम की बात करें तो वह सुबह में ही सवा साथ बज़े के आसपास जह है वह बापो की समादी पर गए और वहां पर शर्दानजनी अर्पित की और बापो को ने वह सर दानमंत्री मोधी के उसके बाद पर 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 पहँँ और तृम के बाद Brian शहीदों को भी नमन किया और उसके साथ साथ कही के इन्धार के वहां पिर भी ने इता है इसके अगर सबसे बड़ी बात करें तो कौन मंदल में शामिल होगा कौन नहीं शामिल हुआ इसके अब ही तक अगर बात की तो 10 गंपे का आसपास का समय जो है क्योंकि साथ बेज़े शपत गरड समार हो है तो ऐसे में देखना यह कि अभी तक किसी का नाम जाए वह बाहर नहीं आप है अभी हम और आप बैठकर खयासी लगा रहे हैं कि यह नाम शामिल हो सकता है यह नाम शामिल हो सकता है कई नाम उसमें तफसील से भी चलने जो पिछल की तरफ से या सरकार की तरफ से अभी तक कोई भी आधिकारी गोश्रा इस बात की नहीं हुए मगर जो नाम सबसे उपर चलने हो उसमेरे विशंकर परताद है रक्षा मंतरी निलमा सीतरा मन जोशी है राजवरदर सिंग्र आठाओर है जनरल वीके सिंग है राजनात सिंग ह विश्रा मिने में आठाओर है रिजकर चलने ही है जो अपार जनाधेश मिला है जो बीज़े पी को उन्हों ने आशुर से अर्शु से आशु तक का सफर प्रतै कराया है एक बड़ा ही अनोखा समय होगा और सबसे बढ़ा दिन प्रताद मंतरी ऴीक रिए कह सकते हैं देखें खुश्बू मैं आपको बता दू कि प्रधानमंतरी नियन नोदी आज दूसरी बार जब शपत लेंगे शाम साथ बजे राजपती भावन में तब एक बड़ा इतिहासिक दिन होगा करीबन आठ हजार महमान मौजूद होंगे वहां पर और बिमस्टिक देश्ट करीए इक उन्होंने अर्ष से फर्ष का सफर तै किया यह हकीकत है जब उन्होंने 2001 में गुज्रात की मुखमंतरी समाला था उसके बाद ही गोधरा कांड हो गया था तब बहुत ज़्यादा उन पर जी पुशकर जी गोधरा कांड है तो बहुत लांचन लगे थे उन्होंने कुछ नहीं बोला था मैं आपको याद दिलाओ कि उन्होंने सबसे पहली बार 2011 में जब सुप्रिम कोर्ट से फैसला आया तो उनके ट्विटर हैंडल पर सिर्फ एक लाइन लिखिया था उन्होंने सत्त मेव जैते सत्त की विजय होती है तो ये एक तरीका है मोधी का अपने आलोचकों को जवाब देने का रही बात उनका 2014 में प्रधान मंतरी बनना और तब वो एक नाम लेके आयते हैं कि उन्होंने गुजरात मॉडल देश में लागू करेंगे जिस तरीके से गुजरात अच्छे प्रधेशों में गिना जाता है नंबर वन से नंबर फाइव की कटेगरी के बीच में आता है अगर राज्यों की परफॉर्मेंस देखें इसलिए मोधी ने 2014 में कहा जा सकता था उनके नाम पर वोट मिला था लेकिन ये जो 2019 का जनादेश है उसको कहेंगे मोधी के काम पर मिला है और हकीकत में बीजेपी ने पहली बार 300 से ज़्यादा सीटे पाई है तो ये मोधी का मैजिक है जो उन्होंने कामियाब किया है पार्टी को मोधी ने आलचोको को मुह तोड़ जवाब दिया है अपने काम के जरिये लोग कहते थे कि जितने भी सीनियर नेता है उनकी इज़त नहीं होती बीजेपी में लेकिन आज जिस प्रकार से दिन की शुरुआत की प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने अचल बयारी वाजपई क सपने को साकार किया और कहिना कहीं वही श्रद्धाण जली सबसे बड़ी श्रद्धाण जली दी है आज देखिए आप जिस बात को कोट कर रही है वो राहूल गांदी ने आडवानी जी के संदर में या विपक्ष कहता रहा है ये नहीं है आप देखिए आडवानी जी को जब उन्होंने सेंटर हॉल में सबके सामने पैर चुके सबसे पहले जीत के बाद दूसरे दिन जाके मुली म नेताओं का जब आशिरवाद होता है तभी आगे आदमी बढ़ पाता है और उनको साथ मिला है थोड़ी बहुत तो कटुता है आप कहेंगे मतवेद हो जाता है मनभेद नहीं होता है ने तो पार्टी ने सबसे बड़े पद पर पहुंशने के बाद ये इस तरीके की गटन में और जिस प्रकार की देखे चर्चा है वैस की शाम में साथ बज़े से ये कारिकरम शुरू होगा मंतरियों के बारों में बता रहे थे क्या कुछ क्यास क्या कुछ सुखबुगाहर चल रही है वैस जिब लेकर मंतरों की बात करें तो कल अमिशा के घर के बाहर बहुत जादा सुखबुगाहर दिखेगी और राजनुती कहल चल दिखेगी कल अमिशा के घर अरजुन में अगवाल और रामलाल और नरेंट उमर भी पहुँचे थे और उसके बाद उसाद साथ बनारेंट का जो है राजनाठ संग ने पहली बार परधान मंतरीं मोदी से जब ये मंतरीं मंदल की बात चल लिए उस दोरान पहली बार मungkin की बात चीज़ चली थी उसके बाद पिर वहाँ से साड़ साथ बे क्यास पास जो है वो राजना सिंग निकल गए थे उसके अगर बात करें तो हमिशा के घर के पाहर जो हो बहुत ज़्यादा राजनी से खलकत देखी कि और कई बड़ी नेता पार्टी की जो थे वहाँ पहुचे और लगजातार मुलकात का दोर चलता रहा रात में बारा एक बे तक मलकातों का दोर चलता रहा है तो ऑफ़कर जी क्या लगता है एक तरफ जहां अरुन जेटली सामने से बोल रहे हैं उन्की तब्याव खराब है ऐसे में जो कयासों का बाजार तो वह बहुत जादा गर्म हो क्या लग रहा है जो बड़े-बड़े मंत्रा ले होंगे किसी क्या मिल सकता है पुशकर जी। इन रोगों से दूर रहेंगे तो आप अच्छा काम करनगे और इसलिए सिर्फ कयास लग रहे हैं जैसे अभी हमारे सहयोगी आवेस बता रहे हैं कि हम लोग सिर्फ क्यास लगा सकते हैं और क्यासी लगा रहे हैं क्योंकि लिस्ट राश्च्पती के पास लमसम भेजी जा चुकी है मोदी और हमिशा ने फाइनल कर लिए यही दो लोग जानते हैं कौन-कौन मंत्री बन रहा है उसके बाद राश्च्पती के अहां से कॉल जाएगी और वही लोग अग्तर मंत्री शपत ले सकते हैं किसका नाम है यह सिर्फ आप क्यास लगा सकते हैं जो सीनियन नेता है जैसे रवीशंकर प्रसाद है निर्मना सीता रमान है नरेन सिंग तोमार है राजनास सिंग है नितिन गड़करी है प्यूश गोईल है इनके नाम होने चाहिए यह क्य लेकिन हकीकत यह है कि किसको शामिल कर रहे हैं किसको नहीं शामिल कर रहे हैं यह खुलासा शाम साथ बज़े ही क्लियरिटी मिल पाएगी हाँ जिस तरीके की बात आ रही है शिर्फ सेना से अर्विन सावंत का नाम सबसे आगे चल रहा है या आप लजपी की बात करें तो उ उम्मीद की जा रही है कि जेडियू के दो मंतरी हो सकते हैं और इस बार पश्म मंगाल से शायद दो कैबिनेट मंतरी दे एक मुकुल राय का नाम भी है और दिलीब घोष जो प्रेसिडेंट है इस्टेट के वो चुनाव जीत के आए हैं यह इसलिए दो कैबिनेट मिल सकते है चार तक राजमंतरी दे सकते हैं यह सब मैं फिर खुश्मू कह रहा हूँ कयास है जी बिलकुल निश्री तो पर तो यह सब भी कयास है और लगातार जो है हम आपको बता रहे हैं कि किस प्रकार से इस पूरे मामले में बात भी किये हमारे सेयोगी पुश्करच्वार ने और